शेकपूरा जिले के कोस्मुभा उपी छेत अंतरगत लोधी पूर्णदी से आग्यात की वक कशव बरामत किया गया है इस घटना के बाद पूरे छेतर में दहशत का महौल है घटना को लीकर इलाके में सुबा से ही भीर लगी हुई थी भीर हटाने के लिए स्थानिये लोगो पूलीस को इसकी सूचना दी घटना स्थल पर पूलीस पहुँची लेकिन सूत्रों के अनुसार पूलीस शव को निकालने की बजाए आने जाने वाले वाहनों से अवैद वसूली करने लग गई मौकी पर उपस्तित लोगों ने पूलीस के इस हरकत पर जमकर नारे बाजी की बाद में कोस्मुभा ओपी थाना अध्याक्ष सदाशिव यादव के घटना स्थल पर पहुँचने के बाद शव को नदी से निकाला गया शव को पोस्माटम के लिए सदर अस्पताल भीज दि गया है मृतक की पहचान स्वर्गिय बालमुकद प्रशाद के 21 वर्षी पुत्र मनीश कुमार के रूप में की गई है मृतक युवक के पास से एक पर्स भी बरामत की गई है थोड़ी उलास को देख रहा है पुलिस कुछ ने करता है वहां पर लास रखी हुई और पैसा को सुल रहे हुँ रहा हुँ रहा है क्या ना मूँ आपका ब्रहना कुदा पुलिस चार्ट रहा है कुछ बोलिया नहीं रहा है पैसा कौन लिया पैसा लिया पुलिस बला गाड़ी बला से ट्रेक्टर बला बालु गाड़ी से क्या नाम हो आपका अमना किसोरी नाम हो क्या कुछ आपने देखा यहां पर आप लोग लास अभी तक निकल भाए कि नहीं क्या कारण रहा है कि अभी तक लास बाहर नहीं आई है सबको मालूम है कि सफाई कर में जितने भी हैं अरताल पर है किस बात का इंतेजार कर रहा है आप फिर क्या नाम हुआ आपका कहां कारण रथ हैं आप कुछ सुंभा वोपि क्या कुछ अभी लास से बरामद हुई है लास के पास से सर्व सर्मामला है कि सुभा से यहां पर लास रखी हुई थी लेकिन इस्थानिये लोगों के द्वारा यह भी आरोप लगाया जा रहा है कि पुलीस के जबान यहां पर अब आद बसूली कर रहे थे अबरलोट गाड़ी से न्यूज एम इंडिया से रंजिन कुमार की रिपोर्ट